मिल्क पाउडर से मिठाई बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप मिल्क पाउडर, एक चौथाई कप दूध, एक चौथाई कप पाउडर्ड शुगर। अब हम गैस ऑन करके पैन गर्म कर लेंगे। पैन गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक टेबल स्पून घी गर्म करेंगे और गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। फिर इसमें मिल्क पाउडर, दूध और पाउडर्ड शुगर ऐड करेंगे और इसे कंटिन्यूअस मिलाते रहेंगे। हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। इसे पकाते समय हम दो बातों का ध्यान देंगे। पहला कि फ्लेम हमारा लो टू मीडियम होना चाहिए और दूसरा कि इसे हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से न जले और इसके बीच कोई लम्स ना रहे। अब हम इसमें वन टीस्पून इलायची का पाउडर ऐड करेंगे टेस्ट को इन्हांस करने के लिए। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक जो मिक्स है पैन को छोड़ने ना लगे। देखिए अब ये पैन से अलग होने लगा है, लेकिन अभी पूरी तरह से कंबाइन नहीं हुआ है, तो हम इसे एक से दो मिनट और पका लेंगे। अब ये बिल्कुल पैन से अलग हो चुका है तो हम इसे ठंडा कर लेंगे। अब हम इसे पेड़े का शेप देके आलमंड से गार्निश करके सर्व करेंगे। ये काफ़ी टेस्टी और आसान रेसिपी है, तो आप सब इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए बेल बटन को प्रेस करें न्यू अपडेट के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।